Hello viewer, पिछली वीडियो में हमने parts of speech complete कर लिया है तो अभी हम active and passive voice को discuss करेंगे लेकिन उससे पहले हमें object, verb और subject को सीखना बहुत जरूरी है तो आईए देखते हैं For example, he, write, book सही हो गया ये he क्या है, ये subject है write क्या है, verb है, book क्या है, object अब subject क्या होता है जो action कर रहा हो, क्या है वो subject है जो action को express कर रहा है वो verb है और जिस पे action हो रहा है, वो object है ये बिलकुल आसान है ठीक है I hope आप ने understand किया होगा तो आप इस पे practice जरूर कर लेजिए और भी example देके आप इस पे और अगली वीडियो में हम active and passive wise को discuss करेंगे और तब तक के लिए अल्ला हाफिस और रहाएं और ना सब्स्च्राइब के इसफ़गा जद़गा